Limra News, हम दिखाते हैं सच। देश प्रदेश की सभी सच्ची खबरों के लिए देखते रहिए Limra News.
बाकी तमाम पार्टियों को आप जोड़ दीजिए तो भारतीय जनता पार्टी को तीन गुना चंदा इस इलेक्टोरल बॉन्ड से के माध्यम से अधिक मिला है। तीन गुना। You add the money received by all other political parties and then you compare that to what the BJP received, the BJP is three times higher. पहले क्या होता था? पहले होता था कि एक कंपनी अपने तीन साल के नेट प्रॉफिट का 7.5 परसेंट से ज्यादा दान नहीं कर सकती थी। Seven and half percent of the net profit of three years, ये रूल, ये रूल था। लेकिन भाजपा सरकार ने वो लिमिट हटा दी। अब कंपनी को यह बताना भी नहीं है कि किसको कितना चंदा दिया। देखिए कितना अपारदर्शी है। व्यक्ति दे सकता है, कंपनी दे सकती है, बिना किसी को यह बताए कि कितना दिया, किसको दिया, क्यों दिया। इतना बड़ा बेनामी धन किसी पार्टी के खाते में आ जाए तो हमें अब स्पष्ट तौर पे समझ में आ रहा है कि काला धन कैसे सफेद होता है। जो राहुल जी कहते हैं कि वो फेयर एंड लवली स्कीम है, तो ये फेयर एंड लवली स्कीम का एक ज्वलंत उदाहरण है कि एक पार्टी के खाते में ये सारा पैसा जाता है और सफेद हो जाता है। ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स, न इनके कोई छापे पड़ेंगे, न ये दरवाजे पे दस्तक देंगे इस पार्टी के। हर छोटे बड़े व्यापारी की नाक में दम कर दिया है इन एजेंसीज ने। राजनीतिक प्रतिद्वंदियों के साथ जो दुर्व्यवहार किया जा रहा है इन एजेंसीज के माध्यम से, वो आपके सामने है। लेकिन इतना बड़ा पैसा देश से, विदेश से, अलग-अलग तरीके से इलेक्टोरल बॉन्ड्स के जरिए आ रहा है, लेकिन इनका दरवाजा नहीं खटखटाया जा रहा। उसैया भय कोतवाल, कोई डर ही नहीं है।